The fifth point is very very important, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग एग्ज़ाम के बारे में तो टेंशन ले रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे लोग रिजल्ट के बारे में भी सोच, लोग आपको बोलेंगे पुश हार्डर, ज़्यादा मेहनत करो, ज़्यादा काम करो, अपनी लिमिट्स को तोड़ दो, अपने हर चीज़ को तोड़ दो और बहुत ज़्यादा मेहनत करो। लेकिन वही अवॉइड करने के लिए बोल रहा हूँ जो मैंने अपने टेंथ या, अ, ट्वेल्थ वाले बोर्ड्स वाले में लोग अक्सर मिस्टेक करते हैं, ये होता है नोट्स बनाना। जी हाँ, अगर इसके बाद वाला जो पॉइंट है ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो का, सबसे मेन पॉइंट है, सबसे मेन फोकस पॉइंट है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो ये है कि stop taking exams as war. So hey guys, I hope आप लोगों की टेंथ की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और ट्वेल्थ वालों के लिए भी, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ बोर्ड्स वालों के लिए है। क्योंकि यार बोर्ड्स का अब सिर्फ एक महीना बचा है एग्ज़ाम आने के लिए और ये टाइम बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल होता है और इस टाइम पे बहुत सारे यूट्यूबर्स अपने व्यूज़ और लाइक्स के चक्कर में आप लोगों के इस डर का फ़ायदा उठाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों को कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है जिससे कि आप लोगों के बोर्ड्स रियून ना हो। तो सबसे पहला पॉइंट है कि आप लोगों को टाइम टेबल बनाना बंद करना होगा, क्योंकि आप लोग बहुत सारे लोगों के वीडियोस देख के सोच रहे होंगे कि आप लोगों को एक टाइम टेबल फॉलो करना चाहिए पर्टिकुलरली, जिससे कि आप लोगों के स्कोर इंक्रीज हो जाएंगे। ये सबसे बड़ा मिथ है और बहुत बड़ा मिस्टेक है, क्योंकि यार आप एक तो उनकी वीडियोस देखने में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, दूसरा आप क्या बोलते हैं उनके, उनका दिया हुआ टाइम टेबल यूज़ कर रहे हो जो कि आपके टाइम के अकॉर्डिंग मैनेज नहीं है, और तीसरा कोई भी टाइम टेबल बहुत कम लोग फॉलो कर पाते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। क्योंकि देखो आप टाइम टेबल बना लोगे लेकिन कुछ टाइम बाद फिर आप वो फॉलो नहीं कर पाओगे और उसके बाद फिर वो र्यून हो जाएगा। तो यार ये एक टाइम वेस्टर हो सकता है। तो either don't make that time table, ये आपका टाइम बचाएगा और उस टाइम को आप यूज़ कर सकते हो अपने पढ़ाई में और रिविजन में etcetera etcetera. So stop making time table, क्योंकि ये सिर्फ सबसे बड़ा टाइम वेस्टर है। आपको कोई टाइम टेबल नहीं बनाना है। Either you can make like आज मुझे तीन चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं तो करने हैं किसी भी तरीके से। आप इस तरीके से अगर प्लान करेंगे तो शायद तक ये आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। मगर अगर आप टाइम टेबल बनाएंगे कि मुझे इतने बजे उठना है, इतने बजे मुझे खाना है, इतने बजे मुझे सोना है, इतने बजे मुझे पढ़ना है, तो फिर वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। बहुत बार ये mistakes लोग करते हैं अपने इसमें। दूसरा पॉइंट आता है स्टॉप यूजिंग सोशल मीडिया। यार ये देखो, ये बहुत लोग बोलेंगे कि आपको स्टॉप यूजिंग सोशल मीडिया, लेकिन ये एक मिस्टेक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ क्यों। क्योंकि यार देखो, हम सोशल मीडिया को डेली यूज़ में चलाते हैं, हम लोगों को बहुत ज़्यादा आदत हो चुकी है सोशल मीडिया को यूज़ करने की, और आप एकदम से अचानक से उसे बंद कर दोगे तो आपको बहुत ज़्यादा मन करेगा कि आप उसको फिर से चालू करो। तो यार ये देखो, ये एक तरीके का डिस्ट्रैक्शन आप लोगों के इस माइंड में हो सकता है, इसलिए आप लोगों को ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आप लोगों को लोग बोलेंगे कि सोशल मीडिया बंद करो, ये ऐप अनइंस्टॉल कर दो, फ़ोन को लॉकर में डाल दो, लेकिन ये एक गलत चीज़ है जो आप लोगों को बताई जा रही है। क्योंकि मैं इसके पीछे का एक्सप्लेनेशन आपको बताता हूँ। अगर आप फ़ोन डेली चलाते हैं तो आपको आदत हो चुकी है फ़ोन चलाने की, तो जब भी आप पढ़ने बैठेंगे तो आपको मन करेगा कि फ़ोन चलाऊँ, मैं फ़ोन चलाऊँ, और दिमाग उसी बात पे घूमेगा, तो आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट होगा और आइदर मतलब आप उस चीज़ को कर ही नहीं पाओगे कवर, तो फिर आप उससे अच्छा है कि आप उसको बंद करने के बजाय आप ट्रैक करना स्टार्ट कर दीजिए कि यार आपने इतने देर अब फ़ोन चलाया है तो उसके अकॉर्डिंग आपको इतने देर पढ़ लेना चाहिए। और आप लोग इसे एज अ रिवॉर्ड यूज़ कर सकते हैं कि आपने एक चैप्टर यूज़ कंप्लीट कर लिया है, पूरा पढ़ लिया है, उसके बाद आप फिर हाफ एन आवर या वन आवर का ब्रेक लेके आप यूज़ कर सकते हैं सोशल मीडियाज़ को और कुछ मीम्स पढ़ सकते हैं जो कि आपको रिफ़्रेश कर सकता है माइंड को, या कोई वीडियोस देख सकते हैं। अब उसमें से भी आप लोगों को बहुत सारी चीज़ करनी पड़ेगी जो मैं आपको भी आगे बताने वाला हूँ। तो जैसा कि मैं आप लोगों से कहा कि आप लोगों को सोशल मीडिया को बिल्कुल स्टॉप नहीं करना है अचानक से, क्योंकि ये एक डिस्ट्रैक्शन हो सकता है। तो आप लोगों को इसे किस तरीके से यूज़ करना है मैं ये भी आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहले बात आप लोगों को ये करना है कि आप लोग जब भी सोशल मीडिया को यूज़ कर रहे हो, आप लोगों को एक तो लॉग आउट करना है हर बार, क्योंकि आपको बार बार जब लॉग इन करना होगा तो आपको बोर फील होगा और जितना ज़्यादा आपको बोरिंग फील होगा आप उतना ही ज़्यादा कम यूज़ करोगे उसका। तो ये एक पॉइंट आप लोग यूज़ कर सकते हो सोशल मीडिया को यूज़ करते समय। सेकेंड, आप लोगों को किसी भी तरीके से रील्स वील्स वाले में नहीं घुसना है, क्योंकि आप लोग अगर रील्स वाले में घुस गए अपना माइंड रिफ्रेश करने के लिए तो वो पाँच मिनट का ब्रेक आप लोगों के लिए कब एक घंटे का होगा आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। तो ये एक टाइम वेस्टिंग हो सकता है, इसलिए आप लोगों को ट्रैक लगा के रखना है कि यार आप इतने देर से इतने देर तक ही इसको यूज़ करेंगे एज अ रिवॉर्ड, और उसके बाद आप लोगों को इसे लॉग आउट करना है और फिर साइड में रख के अपने फ़ोन को वापस से पढ़ना स्टार्ट करना है। और अगर आप लोगों के नोट्स या कुछ भी आप लोगों के फ़ोन्स में ही है तो आपको सारे नोटिफिकेशन ऑफ करने हैं, सारे ऐप से लॉग आउट करना है, और उसके बाद इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ करने के बाद फ़ोन को एयरप्लेन मोड में डालने के बाद स्टार्ट करना है पढ़ना, क्योंकि कोई भी नोटिफिकेशन आके आप लोग को डिस्टर्ब ना कर सके। तीसरी बहुत बड़ी मिस्टेक जो कर रहे हो आप लोग वो है पैनिक होना। आप लोग अभी एक महीना बचा करके इतने ज़्यादा पैनिक हो रहे हो। अब जैसे कि अलग-अलग बच्चे होते हैं तो अलग-अलग उनका सिचुएशन होता है। हो सकता है कुछ लोग क्योंकि पूरा चैप्टर पढ़ चुके हैं, पहले से रिवाइज़ कर चुके हैं, तो उन लोगों को कोई पैनिक नहीं हो रहा होगा। लेकिन जिन लोगों का चैप्टर अभी भी कवर करना बचा है उन लोगों को पैनिक हो रहा होगा, और जिन लोगों ने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है वो महान लोगों को तो लाइक बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहा होगा कि एक महीने में हम लोग कैसे कवर करेंगे। तो आप लोग को पहले तो सबसे पहले पैनिक नहीं होना है। अगर आप पहले कैटेगरी में हो तो आप लोग तो मतलब बेस्ट हो, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर सेकंड कैटेगरी में है तो आप लोगों को थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा ताकि आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट हो जाए, और उसके बाद आप लोगों को रिवाइज़ करने में भी थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। अब देखो ऐसा है कि exams के बीच में बहुत ज़्यादा गैप होते हैं, तो आप लोग उस टाइम पे भी उस चीज़ को कर सकते हो। तो थोड़ा सा चिल मार के अपने दिमाग को शांत करो और आप लोग पहले ये बैठ के देख लो कि आपका कितने टॉपिक्स कवर करने बचे हैं, कितने चैप्टर बचे हैं, और उसमें से चैप्टर के वेटेज पहले देख लो कि कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है। तो जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है पहले उसको करो, या फिर आप जो चैप्टर आपको अच्छे से आता है आप उसको आखिरी में कर सकते हो, क्योंकि देखो जो चैप्टर छोटे होते हैं उनको करना में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, और वैसे भी टेंथ का सिलेबस क्योंकि ज़्यादा बड़ा नहीं है वो आराम से कवर हो सकता है even if you have not started studying right now. तो अगर आप आज से ही स्टार्ट कर रहे हो पढ़ना तो भी आप पूरा कवर कर सकते हो, एक महीने में बहुत ईजिली कवर हो जाएगा। लेकिन आप लोगों के परसेंटेज ज़्यादा नहीं आएंगे, ये बात की आप लोगों को समझ लेनी चाहिए कि एक बार में अगर आप पढ़ रहे हो एक ही महीने के अंदर तो आप लोगों को अच्छे परसेंटेज नहीं आएंगे इतने ज़्यादा। और फोर्थ पॉइंट ये है कि आप लोगों को पहले चैप्टर रीड करना है, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्योंकि देखो अभी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन लोग सोचते हैं कि यार चैप्टर रीड करने में कुछ खास फ़ायदा नहीं होगा, उसकी जगह हम क्वेश्चन बैंक लाते हैं और हम क्वेश्चन बैंक को ही पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं ताकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बन जाएँ। लेकिन ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है, क्योंकि देखो अगर आप लोग सोच के देखो कि किस तरीके से क्वेश्चन आने वाले हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो एग्जामिनर जो ये सेट करेगा क्वेश्चन पेपर, उसको N C E R T की लेटेस्ट बुक पकड़ा दी जाती है और उसके बाद फिर उस वो बुक से सारे क्वेश्चंस बना के उन सामने वालों को देता है। तो आप लोगों को सबसे पहले चैप्टर को रीड करना है, क्योंकि चैप्टर के बीच में से ही क्वेश्चन आने वाले हैं। और कोई भी क्वेश्चन बैंक भले उसमें सौ दो सौ क्वेश्चन हो, आप उसको पढ़ के अपना दिमाग खच्चर करो, उससे अच्छा आप एक बार पूरे चैप्टर को अच्छे से दो तीन बार रीड कर लो। उसके बाद अगर आप क्वेश्चंस कर रहे हो तो वो ठीक है, और अगर आप क्वेश्चंस नहीं भी कर रहे हो तो भी आपसे वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे जो आप लोगों के एग्जाम में आने वाले हैं। The fifth point is very very important, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग एग्ज़ाम के बारे में तो टेंशन ले रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे लोग रिजल्ट के बारे में भी सोच रहे हैं कि यार हम लोगों का परसेंटेज अगर इतना नहीं आएगा तो क्या होगा, हम लोगों का इतना परसेंटेज नहीं आ पाया तो हमें शायद तक ये सब्जेक्ट नहीं मिलेगा। तो सबसे पहली बात, रिज़ल्ट के बारे में सोचना छोड़ दीजिए, क्योंकि देखिए एक तो सबसे पहली बात, एक ये पैंडमिक पीरियड है, इसलिए आप लोगों का लीनियंट चेकिंग होगा, इसलिए आप लोगों को शायद तक उतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप लोगों को इस बात का टेंशन हो रहा है कि आप लोगों के इतने परसेंटेज नहीं आए तो क्या होगा, तो लिटरली ऐसा कुछ नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि लोगों के कम परसेंटेज आने के बाद भी बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। इसके लिए यार देखो एग्जाम्पल्स तो बहुत सारे लोगों के हैं कि बहुत सारे लोगों ने हाई स्कूल कंप्लीट ही नहीं की है, बहुत सारे लोगों ने हाई स्कूल में फ़ेल हुए थे, बहुत सारे लोग हाई स्कूल ठीक से निकालते नहीं थे, लेकिन आज उन लोग सक्सेस के लेवल पे बहुत ज़्यादा आगे हैं। तो सबसे पहली बात, आप लोग दूसरों से कंपेयर करना बंद कर दो खुद को, क्योंकि आप लोगों को टेंशन उसी बात से होती है कि यार अगर उस बंदे का ज़्यादा आ गया या उस बंदी का ज़्यादा आ गया तो हम लोग का क्या होगा। तो सिंपली आप लोगों को कंपटीशन रखना नहीं है इस वक्त, क्योंकि ये कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं है, ये सिर्फ एक board exam है जो कि आराम से निकल जाएगा। अब सिंपल सी बात ये है कि आप लोग इतने सालों से पेपर देते आ रहे हो, तो ये पेपर भी आप लोगों को वैसे ही देना है, इसमें कोई ख़ास नहीं है। लोग बस बोर्ड्स बोर्ड्स करके इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे देते हैं, लेकिन ये भी बाकी एग्ज़ाम की तरह होते हैं। आप लोग इसमें बैठोगे, आराम से एग्ज़ाम लिखोगे, चिल पास मारोगे और उसके बाद फिर निकल जाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है, सिर्फ डिस्ट्रैक्शन होता है। इसलिए रिजल्ट के बारे में सोचना बंद करो, अपना सिर्फ काम करो। वैसे भी महाभारत में कृष्ण जी ने कहा था कि आप लोगों को सिर्फ अपने काम पे ध्यान रखना चाहिए, रिजल्ट पे फोकस नहीं करना चाहिए। रिजल्ट उनके हाथ में, तो वो उनको आप लोगों को प्रॉपर रिजल्ट देंगे आपकी काम के अकॉर्डिंग। तो अगर आप काम बहुत अच्छे से कर रहे हो, आप अगर बहुत मेहनत करके पढ़ रहे हो, बहुत स्मार्ट वर्क के साथ पढ़ रहे हो, तो आप लोगों का रिज़ल्ट अच्छा आना बनेगा और आप लोगों का रिज़ल्ट अच्छा आएगा। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन लेना बंद कर दो इस बात का कि रिज़ल्ट का क्या होगा। तो जैसे कि मैंने बताया कि ये भी एक ऑर्डिनरी एग्ज़ाम ही है, ये कोई ख़ास एग्ज़ाम नहीं है कि आप लोगों को एकदम बहुत ज़्यादा कुछ टॉर्चर किया जाएगा, ये एकदम ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये आपके लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटीज़ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। It's just an ordinary exam. इस एग्ज़ाम से घंटा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, आप लोगों को सिर्फ सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए मिलेगा। और आप लोग अगर सब्जेक्ट सेलेक्ट करना चाह रहे हो तो भी बहुत सारे स्कूल में कम परसेंटेज में भी साइंस ले लेते हैं, बहुत सारे स्कूल में ज़्यादा परसेंटेज में साइंस लेते हैं। तो इट्स लाइक आप लोगों को जो सब्जेक्ट चाहिए, अगर आप लोगों को वो उसमें नहीं आ रहा है परसेंटेज में, तो आप लोग स्कूल चेंज कर सकते हो। और अगर आप लोगों को ये सोच रहे हो कि यार हम लोग अगर कम परसेंटेज ला के सिर्फ कॉमर्स पढ़ सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। देखो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने के लिए आपके पास वो पैशन होना चाहिए, आपको वो सब्जेक्ट पसंद होना चाहिए, तभी आप उसको पढ़ पाओगे। अगर आप लोगों को वो पसंद नहीं है तो आप लोग उसे ज़बरदस्ती पढ़ोगे तो आप लोग उसे कभी भी नहीं पढ़ पाओगे। तो ये आप चीज़ लोग को ध्यान देना चाहिए कि ये एक ऑर्डिनरी एग्ज़ाम है, कुछ खास नहीं होता है, बस आप लोग को जाना है और ऑर्डिनरी जैसे देते हो अब तक देते आ रहे हो इतने सालों से, वैसे ही इस एग्ज़ाम को भी देना है एंड दैट्स. अब जो नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है वो है प्रॉपर हेल्थ फोकस। अब बहुत सारे लोग क्या गलती कर रहे हैं कि वो लोग प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे हैं, प्रॉपर स्लीप नहीं ले रहे हैं, जिसके कारण उन लोगों का हेल्थ डिक्रीज़ हो रहा है। अब देखो, अगर आप लोग एग्ज़ाम टाइम पे जस्ट एग्जैक्टली एक हफ़्ते पहले आप लोगों का तबीयत ख़राब हो गया या आप लोगों को कुछ हो गया, तो आप लोग उस एग्ज़ाम को प्रॉपरली दे नहीं पाओगे और आप लोग की साल भर की मेहनत पूरी वेस्ट हो जाएगी। तो उससे अच्छा है कि यार पढ़ाई में जितना फोकस कर रहे हो वो ठीक है, लेकिन अपने हेल्थ में भी उतना ही फोकस करो, क्योंकि अगर आप लोगों का हेल्थ बिगड़ा तो ये रिज़ल्ट तो पूरा बिगड़ जाएगा। तो सिंपली आप लोगों को एक बैलेंस डाइट लेना है, थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी है, थोड़ा सा मेडिटेशन करना है, ये सब आप लोगों को जो भी करना है जिससे कि आप लोगों का हेल्थ अच्छा रहे, आपको वो करना चाहिए, क्योंकि it is important. Health is wealth ये सब बोलते हैं और ये एक्चुअल में ट्रू है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, इसके बारे में कोई हम बोल नहीं सकते कि ये गलत है। इसलिए आप लोगों को रेडी रहना चाहिए, अपने हेल्थ को बिल्कुल प्रॉपर तरीके से रखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप लोग उससे एग्ज़ाम में बहुत अच्छा कर सकते हो। अब जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है यार, इससे बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स परेशान रहते हैं, वो होता है प्रॉपर स्लीप इनटेक। अब यार लोग बहुत ज़्यादा कम सोने लग जाते हैं बोर्ड के टाइम पे, पता नहीं इन लोगों को क्या हो जाता है कि इन लोग, देखो कुछ लोग ऐसा होते हैं जो ज़्यादा सोते हैं, उन लोग को लगता है कि यार हम लोगों को बहुत अच्छे से प्रॉपर स्लीप साइकिल बनानी, तो हम आठ घंटे के बजाय नौ दस घंटे सो जाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो देखो ओवर स्लीप करना भी एक प्रॉब्लम है और अंडर स्लीप कम सोना भी एक प्रॉब्लम है। तो आप लोगों को इस दोनों के बीच का जो आइडियल स्लीप टाइम होता है आप लोगों को वही फॉलो करना है, एक स्लीप साइकिल कंप्लीट करनी है, ज़्यादा नहीं सोना है। अगर आप लोग ज़्यादा सो जाओगे तो आप लोग फिर पढ़ाई में फोकस नहीं कर पाओगे ढंग से, तो आप लोगों के रिजल्ट्स भी कर जाएंगे। और अगर आप लोग कम सोओगे तो भी आप लोग फोकस नहीं कर पाओगे। तो सेम चीज़ आप लोगों को सिर्फ सात से आठ घंटे की नींद लेनी है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है ना उससे कम लेना है। तो अगर ये आप लोगों को सात के आठ घंटे की नींद प्रॉपर मिल रही है तो यार वेल एंड गुड, और अगर नहीं मिल रही तो अभी से ध्यान देना चालू कर दो। एक महीने के अंदर अगर आप प्रॉपर स्लीप इंटेक नहीं लोगे तो हो सकता है आपके हेल्थ पे अफेक्ट करे और फाइनली वो आपके रिजल्ट पे भी अफेक्ट कर सकता है।
So this can ruin your boards. So आप लोगों को इस पॉइंट पे बहुत अच्छे से फोकस करना पड़ेगा। तो देखो, अगर आप लोग यहाँ तक इस वीडियो को देख रहे हो तो हो सकता है आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा कि आप लोगों को क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन इसके आगे जो मैं बताने वाला हूँ ये एक मेंटालिटी प्रॉब्लम है। तो आप लोगों को इसके आगे वीडियो देखने के लिए थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर होना पड़ेगा कि यार देखो, मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ वो एक माइंडसेट प्रॉब्लम है कि देखो ऐसा होता है, ऐसा होता है, आप लोग से बोल दिया जाता है और आप लोग बिल्कुल वैसे ही मान लेते हो। तो आप लोगों को ये थोड़ा सा ब्रेक करना पड़ेगा, ये माइंडसेट ब्रेक करने वाला पॉइंट है। तो आप लोग थोड़ा सा इसे ध्यान से सुनिए और दिमाग को थोड़ा खोल के सुनिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो सबसे पहली बात, लोग आपको बोलेंगे पुश हार्डर, ज़्यादा मेहनत करो, ज़्यादा काम करो, अपनी लिमिट्स को तोड़ दो, अपने हर चीज़ को तोड़ दो और बहुत ज़्यादा मेहनत करो। लेकिन देखो ये बात एक तरीके सही सही भी है, लेकिन एट द एंड वाले पॉइंट पे ये बात गलत हो जाती है। अगर आप लोगों ने पूरे साल भर मेहनत की है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप एक आखिरी के एक महीने में सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा पढ़ के, आप बहुत ज़्यादा मेहनत करके कैसे भी करके आप एक दिन पहले एग्ज़ाम के पूरा चैप्टर पढ़ लोगे, पूरा सब्जेक्ट पढ़ लोगे, तो this is very biggest myth you are having. क्योंकि देखो यार ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता। आप चाहे कितने भी बड़े बैक बेंचर हो, कितने ही बड़े स्मार्ट बंदे क्यों ना हो, अगर आप एक दिन में पूरे चैप्टर्स को करेंगे तो आप लोग के दिमाग में वो इन्फॉर्मेशन नहीं घुसेगा। देखिए मैक्सिमम फोकस स्पैन होता है किसी भी इंसान का 53 टू 58 मिनट्स, इससे ज़्यादा वो बंदा फोकस नहीं कर सकता एक ही टाइम पे। तो आप लोगों को इस बीच में ब्रेक्स भी लेने पड़ते हैं। मैं इस वाले पॉइंट पे बाद में फिर से बात करूँगा। तो सबसे पहली बात ये मैं बोल रहा था कि आप लोगों को ज़्यादा हार्ड पुश नहीं करना है एट द एंड, आप लोगों को रिलैक्सेशन के साथ काम करना है। अगर आप लोग ज़्यादा अपने आप को पुश करोगे, बहुत ज़्यादा कोशिश करोगे कि ये भी पढ़ लेता हूँ, ये भी पढ़ लेता हूँ, ये भी कर लेता हूँ, वो भी कर लेता हूँ, तो सब कुछ बिगड़ जाएगा, खिचड़ी बन जाएगी और उसके बाद फिर आप लोगों का पूरा पेपर बिगड़ जाएगा। तो सबसे पहली बात, आप लोगों को खिचड़ी नहीं बनानी है। Keep it simple as you can. आप जितना ज़्यादा सिंपल रखेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। जितना कम गाइड पढ़ सकते हो उतना कम पढ़िए। सिर्फ एन सी ई आर टी पे फोकस कीजिए और एन सी ई आर टी एग्जाम्पलर पे कोशिश कीजिए, फोकस कीजिए। कुछ क्वेश्चन बैंक लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व करिए, दैट्स गुड। लेकिन आप लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो, बहुत ज़्यादा ये कर रहे हो, आप लोग सारी चीज़ से पढ़ना चाह रहे हो, आप गाइड से पढ़ लेते हो, उस बुक से पढ़ लेता हूँ, उस बुक से पढ़ लेता हूँ, स्टॉप इट। देखिए अब एंड आ चुका है, एक महीना बचा है, अभी आपके पास टाइम नहीं है किसी गाइड से पढ़ने का, तो stop using guides and just focus on your N C E R T, that's it. तो जैसा कि मैं आप लोगों को बता रहा था कि किसी भी इंसान का फोकस स्पैन 53 टू 58 मिनट्स तक का होता है, उसके बाद उसे थोड़ा सा रेस्ट लेना पड़ता है, क्योंकि अगर आप रेगुलर 2-3 घंटे तक पढ़ने की कोशिश करोगे तो आपके ब्रेन में जो इन्फॉर्मेशन आप डाल रहे हो वो पूरी तरीके से नहीं जाएगा। अब बहुत बार ऐसा होता है, आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा कि जब आप पढ़ने बैठते हो एक घंटे से ज़्यादा, तो आपने जो स्टार्टिंग केस में पढ़ा है वो आप लोगों को याद रहता है, लेकिन उसके बाद वाली चीज़ें उतने अच्छे से नहीं हो पाती है। और एक घंटे के बाद मोस्टली क्या बोलते हैं, आप डिस्ट्रैक्ट होना चालू हो जाते हो और आप क्या बोलते हैं कहीं और भटक जाते हो और उसके चक्कर में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हो। तो प्रॉपर ये चीज़ ये है कि आप लोग हर 52 टू 58 मिनट्स के बाद एक बार रेस्ट ले लें।
दस पंद्रह मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए आप लोग के ऊपर है कि आप लोगों को कितना प्रिपरेशन बढ़ा है और आप लोगों को कितना ज़्यादा पढ़ना है एक दिन में। मैं ये नहीं बोलूँगा कि दिन में आप पाँच घंटे पढ़िए, दिन में आप आठ घंटे पढ़िए, दिन में पंद्रह घंटे पढ़िए, दैट्स अ बुलशिट। आप लोगों को सिर्फ उतना पढ़ना है जितना आप लोग कर सकते हो। अपने पोटेंशियल के अकॉर्डिंग काम करोगे तो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी ले आ पाओगे, अगर दूसरे के पोटेंशियल को देख के काम करोगे तो आप लोग नहीं कर पाओगे। अब देखो इस बात के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकता हूँ, लेकिन आप लोगों का टाइम बहुत प्रीशियस है, मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसलिए हम लोग बात को बहुत शार्प और क्रिस्प रखते हुए यहीं पे इस बात को एंड कर रहे हैं। आप लोग हो सकते हैं समझ चुके होंगे कि आप लोगों को इस वक्त टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप लोगों को इतनी देर के बाद रेस्ट लेना है। और अगर आप रेस्ट ले रहे हो तो यार देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को अपने तरफ से सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग फ़ोन को अवॉइड करो। आप लोग हो सकते हैं तो बाहर जाके प्ले करो, थोड़ा सा रनिंग कर लो, थोड़ा जॉगिंग कर लो, कुछ एक्सरसाइज कर लो, लेकिन आप लोग म्यूज़िक बिल्कुल मत सुनना। देखो अगर म्यूज़िक आप लोग पढ़ने के समय या फिर रिलैक्स करने के समय पे सुन रहे हो तो वो बहुत ज़्यादा चेंजिंग हो जाता है, माइंड चेंजिंग हो जाता है, क्योंकि म्यूज़िक मूड क्रिएट कर देता है। और मूड क्रिएट होने के बाद आप लोग को पता है कि क्या होता है कि आप लोगों को कुछ भी याद आने लग जाएगी बातें या कुछ होने लग जाएगा। तो सिंपल सी बात है कि आप लोग म्यूज़िक पे फोकस करने के बजाय थोड़ा स्पोर्ट्स पे फोकस करोगे तो आप लोग ज़्यादा रिफ्रेशिंग कर सकते हो और ज़्यादा एनर्जी ला सकते हो अपने अंदर। और एज ए हम लोग जैसे कि हम लोग जानते हैं कि स्पोर्ट्स थोड़ा ज़्यादा हेल्पफुल होता है, माइंड का ज़्यादा रिफ़्रेश करता है और एक एनर्जी प्रोवाइड कर देता है आपको, जिससे कि आप लोग ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाते हैं। तो अगर आप लोग स्पोर्ट्स कर सकते हो तो कोई स्पोर्ट्स करो, that's the best thing you can do. जो नेक्स्ट पॉइंट मैं आप लोगों को बोलने वाला हूँ, हो सकता है बहुत सारे लोगों को समझना है या बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये क्या बोल रहे हैं, लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ वो एक्चुअल में प्रैक्टिकल चीज़ है जो कि मैं mistakes कर चुका हूँ। मैं आप लोगों को वही अवॉइड करने के लिए बोल रहा हूँ जो मैंने अपने टेंथ या ट्वेल्थ वाले बोर्ड्स वाले में लोग अक्सर मिस्टेक करते हैं, ये होता है नोट्स बनाना। जी हाँ, अगर आप अभी तक नोट्स बना चुके हैं तो द वेल एंड गुड, और अगर आप सोच रहे हैं कि यार अब नोट्स बनाते हैं, अब हम लोग को पढ़ना है, तो यार देखो मैं सजेस्ट करूँगा कि अभी नोट्स मत बनाओ, क्योंकि नोट्स बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा यूज़ होता है, टाइम वेस्ट होता है। हाँ, अगर आप लोग शॉर्ट नोट्स बना रहे हो या फिर आप लोग जस्ट रिवाइज़ करने के लिए नोट्स बना रहे हो तो वो आप लोग कर सकते हो, लेकिन मैं आप लोग से बोलूँगा कि आप लोग बिना म्यूज़िक के नोट्स बनाओ तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि बहुत लोगों की आदत होती है कि कान में ईयरफोन या हेडफोन ठूस के क्या बोलते हैं वो लोग नोट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। एक्चुअली ये आदत मेरी भी थी, तो इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप लोग इस चीज़ को अवॉइड करो तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि अगर आप लोग अभी नोट्स बनाने लगेंगे, बहुत कंप्लीट सारे पूरे सारे डिटेल्स लिखोगे, तो वो एक तो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा और आप लोग को कंफ्यूज भी कर सकता है। तो आप लोग हो सकता है तो कम से कम टाइम में जितना नोट्स बना सकते हो बना लो। अगर नोट्स आप लोग को बनाना ही है तो पहले से बहुत सारे, क्योंकि बुक्स के बीच में एक समरी दी होती है, आप लोग उसको पढ़ोगे तो आप लोग के लिए वो नोट्स की तरह काम कर सकता है। लेकिन आपको स्टिल अगर नोट्स बनाने हैं तो आप एक ब्लैंक पेपर लो और आप लोग बस चैप्टर रीड करने के बाद देखो कि ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट लग रहा है या ये लाइन इंपॉर्टेंट लग रही है, आप उस उस लाइन को लिखते जाओ। एन सी ई आर टी में जैसा दिया है वैसी exact same line to line copy कर दो, आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प होगा इससे। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यार देखो ये आप लोग को लगेगा कि यार क्या सस्ता पॉइंट है, लेकिन देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप अगर सीरियसली नहीं लोगे पढ़ाई को अभी भी, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ हो जाएगी आखिरी के हफ्तों में या आखिरी के दिनों में। देखो अभी भी लोग, कुछ लोगों को होंगे जिन लोगों को लगेगा यार अभी यार एक महीना है, कैसे करूँगा कैसे करूँगा, लेकिन वो अभी भी टाइम वेस्ट करता रहेगा, आज नहीं कल नहीं परसों पढ़ूँगा, ऐसा टाइप का वो वेस्ट करते जाएगा, पोस्टपोन करते जाएगा। तो यार देखो अपने टाइम स्पैन के बारे में मत सोचो, डेडलाइन के बारे में मत सोचो, सिर्फ पढ़ना स्टार्ट करो और पढ़ते जाओ सीरियस होके कि यार अब तो सिर्फ पढ़ लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है। ये सोचना लाइक एक स्टुपिडिटी है। आप लोगों को पढ़ना है इसलिए पढ़ो, क्योंकि अगर आप लोग ये सोच के बैठोगे कि यार हम लोग के पास सिर्फ एक महीना हम लोग कैसे कवर करेंगे, तो यार पॉसिबल ही नहीं है कि आप लोग पूरा चीज़ कवर कर पाओ या आप लोग कुछ ना कुछ मिस आउट कर दो। तो यार आप लोग सिर्फ पढ़ना स्टार्ट करो, जैसे तैसे जो भी पढ़ना है, जो भी पढ़ना है, जैसे भी पढ़ना है, आप लोग बस पढ़ो और काम ख़त्म करो। क्योंकि देखो आप लोगों को बस आखिरी में मिशन ये होना चाहिए कि यार मुझे टेंथ का सिलेबस कंप्लीट करना है और वो कैसे भी करना है एग्ज़ाम आने के पहले, ठीक है। अब ये नहीं कि आप लोग ये सोच रहे हो कि यार हम लोग के पास पूरा साल भर है, आप लोगों को भी पता है कि एग्ज़ाम एक महीने के अंदर है, आप लोगों को एक महीने के अंदर ख़त्म करना है, डेडलाइन है, लेकिन ठीक है, लेकिन आप लोगों को ये नहीं सोचना है कि यार एक ही महीने में कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। से अच्छा आप लोग ज़रा काम करना स्टार्ट करो, ऑटोमेटिकली वो कंप्लीट हो जाएगा, ये मेरा प्रॉमिस है। और अगर नहीं होगा तो नहीं होगा, दैट्स इट। <laughs> आप लोगों को एग्ज़ाम देना है और एक आध चैप्टर को मिस आउट भी हो रहा है तो चलेगा, क्योंकि देखो अभी अब भी अगर आप फोर्स करो कि यार मुझे सब आ जाए, मुझे सब आ जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। जिन लोगों ने पढ़ लिया उन लोगों के लिए तो वेल एंड गुड है, जिन लोगों ने स्टार्ट नहीं किया ये टिप उन लोगों के लिए था। तो यार चिल मारो, पढ़ो जैसे भी पढ़ना है, काम ख़त्म। अब इसके बाद वाला जो पॉइंट है ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो का, सबसे मेन पॉइंट है, सबसे मेन फोकस पॉइंट है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो अभी इस टाइम पे आप लोगों के डर का फ़ायदा उठाया जाएगा, क्योंकि लोगों को पता है कि सिर्फ एक महीना बचा एग्जाम के लिए, तो वो आप लोगों को स्ट्रैटेजी बना के देंगे, बोलेंगे यार तीस दिन में नाइन्टी फाइव परसेंट ले आओ, सात दिन में नाइन्टी फाइव परसेंट ले आओ, सिर्फ चार दिन में कैसे कंप्लीट करें, एक दिन में कैसे कंप्लीट करें, एक घंटे में कैसे कंप्लीट करें। देखो ये मजाक नहीं चल रहा है यार। देखो साइंस का सिलेबस है, सोशल का सिलेबस है, इंग्लिश है, संस्कृत है, आप लोगों को जो भी सब्जेक्ट है, संस्कृत या हिंदी जो भी है, मैथ्स है, तो यार इतना आसान नहीं है कि आप लोग एक ही महीने में सब चीज़ पढ़ लो या आप लोग सात दिन में सब चीज़ कवर कर लो। देखो रिवाइज़ कर सकते हो लेकिन कम्प्लीटली पढ़ नहीं सकते, सिंपल सी बात है, अपने दिमाग में डाल लो। अगर आप लोगों को ये मिथ हो रहा है कि यार देखो यार हम लोग देख लेते हैं क्या पता वो सही सही बता रहा हो, तो देखो बहुत सारे लोग तो बस ऐसे ही आ जाते हैं, मुँह खोल के कुछ भी स्ट्रैटेजी बना के आप लोग को बता देते हैं, ऐसा कोई भी कर सकता है। तो आप लोग सिंपली वो देखो जो आप लोग खुद कर सकते हो, किसी और के एक्सपीरियंस को यूज़ करने के बजाय आप लोग ये देखो कि आप लोगों को क्या चीज़ अवॉइड करना है और क्या चीज़ करना है, दैट्स इट. आप लोग उससे ज़्यादा कुछ ज़्यादा देखो मत। अब देखो यूट्यूब थोड़ा सा आप लोग को इस वक्त कम कर देना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब में बहुत सारे लोग अभी आएंगे, most expected question, most probable question, most ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन, इतना पढ़ लो आप लोग हो जाओगे पास, इतना पढ़ लो ये अच्छे मार्क्स ले आओगे, बुलशिट। देखो ऐसा कभी भी नहीं होता है कि बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन आ जाए या फिर बहुत एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आप ही आ जाए। यार आपको अगर कोई एक बुक दे दी और आपको बोलेगा कि यार क्वेश्चंस प्रिपेयर करो, तो आप जो बनाओगे वो सामने वालों को कभी कैसे एक्सपेक्ट होगा कि आप लोग ये बनाओगे। तो देखो एक आध दो क्वेश्चन फंसता है एक्सपेक्टेड क्वेश्चन वाले से ज़्यादा नहीं फंसता है, लेकिन वो लोग बोलेंगे कि हमारा ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस पढ़ के लोगों ने टॉप मारे हैं, बहुत अच्छा स्कोर किया है।
सब देखो सेल्स के तरीके हैं, ये सब सेल्स में होता है। आप लोग अगर आगे जाके कॉमर्स लोगे और अगर आप लोग पढ़ोगे सेल्स के बारे में तो आप लोग को पता चल जाएगा कि देखो कितना ज़्यादा बेवकूफ़ बनाया जाता है लोगों को। तो अभी सिंपल सी बात ये है कि आप लोग को बेवकूफ़ नहीं बनना है, आप लोग स्मार्ट वर्क करो। आप लोग को ये पता है strategy videos waste of time है, सिंपल सी बात है। मैंने बहुत ज़्यादा देखी है और बहुत वेस्ट हुआ था मेरा टाइम लास्ट टाइम, इसलिए आप लोगों को इसको इग्नोर करो, सीधा सीधा बात है, पढ़ाई करने बैठो, काम ख़त्म। बार बार बोलो पढ़ाई करने बैठो तो यार लास्ट पॉइंट सुन के जाओ और पढ़ने बैठ जाना सीधा सीधे। तो लास्ट पॉइंट ये है कि stop taking exams as war. बात बहुत सिंपल है, बहुत लोगों को लगेगा कि ये क्या बोल रहे हैं। सिंपल सी बात देखो, बहुत सारे लोग आप लोग को बोलेंगे कि ये जंग है, आप लोग सोल्जर्स हैं, आप लोग को जाके लड़ना है। सिंपल सी बात है यार, एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम देने जाना है, दैट्स इट। इस बात को इतना इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हो कि आप लोग इसको वॉर के लेवल पे ले आओ? सबसे बड़ी स्टूपिडिटी यही होती है कि आप लोग एग्ज़ाम को एज अ वॉर कंसिडर करो। Exam is not a war, exam is exam. भाई देखो, एग्ज़ाम दोगे आप लोगों की जान के ऊपर कोई खतरा नहीं है, आप लोगों के नेशन के ऊपर कोई खतरा नहीं है, किसी के ऊपर कोई खतरा नहीं है यार। एग्ज़ाम एग्ज़ाम होता है, आप लोग जाके एग्ज़ाम दोगे, आप लोग पढ़े होगे तो अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे, नहीं पढ़े होगे तो कम मार्क्स आएंगे। और वो भी बॉदर नहीं करना चाहिए आप लोगों को, क्योंकि देखो अच्छे मार्क्स बुरे मार्क्स से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बात सब जानते हैं। फिर भी लोग आपको फोर्स कर करके बोलेंगे कि यार देखो एग्ज़ाम एज अ वॉर है, आप लोग सोल्जर्स हैं, आप लोग को जाके लड़ना होगा, आप लोग को ये करना होगा। पागल हो गए हो क्या? आप लोग स्टूडेंट्स हो, आप लोगों को जाके सिर्फ एग्ज़ाम देना है, कोई ये वॉर वॉर नहीं होता है। वॉर का कंसेप्ट बहुत ज़्यादा अलग होता है। वॉर में आपके जान के ऊपर बात बन जाती है, यहाँ पे कोई जान के ऊपर बात नहीं बनी। और अगर आपको कोई बोल रहा है कि आपके जान के ऊपर बात बनी है, सबसे बड़ा बेवकूफ़ है, उसकी बात बिल्कुल मत सुनो। सिंपल सी बात है, एग्ज़ाम देने जाना है, ख़त्म करो, कोई वॉर नहीं है, कुछ नहीं है, आप कोई सोल्जर नहीं हो, आप स्टूडेंट हो, बात ख़त्म, उसके आगे कुछ नहीं। चलो जाके आप पढ़ने बैठ जाओ। Thank you for watching. Subscribe वब्सक्राइब करना है तो कर देना, आप लोगों के ऊपर है। Thanks for watching, next video में मिलते हैं, तब तक के लिए कीप हसलिंग।